इजर इट्स एकोनोमिक्स और साइंस में कितना वीक हूं इन दोनों सब्जेक्ट में उसका अंदाजर ही इसे पता चल जाता है कि यह स्टिमिलस वाले जितने भी मीम्स चल रहे हैं मेरे को एक भी समझ में नहीं आ रहा है काफी लोगों ने ट्विटर पर में को डेफिनेशन दी बट उनको समझना होगा अगर डेफिनेशन मेरे को समझ में आ रही होती तो शायद मैं अभी यूट्यूब नहीं कहीं चार्टेड अकॉंटेंट लगा हो था अगर अपने पैर पे कुलारी मारना एक कहावत है तो शायद टी बार उस कहावत के मारती है जब उन्हें पता चला कि मनसूर ने मैच जीत लिया अपना 205 लाइव का विच इस वेरी बिग स्टेज बिगर देन रेसलमेनिया उसके रिप्लाइ में टी बार ने लिखा वी हेट फ्वे डब डब डबी सूपर स्टार इस्पेशली दिस काई deserves a punch square in his face hashtag retribution so यह आपको level बताता है basically retribution का कि कहाँ The Fiend, Randy Oton इन सब को attack करने से सिधा you know Mansoor पे and I'm not going to blame him because Mansoor is literally a end-e-fated superstar he has a 36 match winning streak 36 match उन्होंने जीत लिया है बिना हारे and if there is anyone जो कि उस streak को तोड़ सकता है that is going to be T-bar but I think उनको काफी महनत करनी पड़ेगे because I don't think so कि 205 Live में T-bar जाने वाले है और Saudi Arabia में अब उनको entry मिलने वाले है because यह जो उन्होंने करा है Saudi Arabia के golden boy के साथ I think इसके बाद Prince उनको allow ही नहीं करेंगे Saudi Arabia में और उससे भी बड़ा savage level Saudi Prince की तरफ से आ सकता है जब वो उनको allow करे लेकिन फिर जाने ना दे well Vince McMahon and company के साथ कर सकते है तो T-bar क्या चीज़ है but anyways there is a good news good news थोड़ा सा hype करने के लिए I don't think so that is happening but Rainmaker Kazuchika Okada ने recently काफी बढ़िया comment किया उन्होंने recently बताया कि इस tough time में fans ने हमारा बहुत साथ दिया और हम भी पूरी दुनिया में काफी लोगों के ऊपर मुस्कराहट ला पाए तो मैं चाहता हूँ कि जब दुनिया में दुबारा से शान्ति आ जागी यानि कि दुबारा से कोरोना का काल खतम हो जाएगा तो मैं चाहता हूँ कि सारी wrestling companies मिलकर wrestling fans को एक जुट होकर वो चीज़ दे जो कि वो deserve करते हैं क्योंकि उन्होंने इस situation में हमें support किया because let's be honest अगर कोई corporation या फिर कोई एक target field था जिसको सबसे आदा support मिला हम wrestling कह सकते हैं because wrestling fans are always there no matter वो आपको कितना भी hit करें लेकिन बुरे वक्त में वो हमेशा आपके साथ रहेंगे until and unless you are pedophile so Okada ने idea दिया कि new japan pro wrestling wwe, aew, cml, aaa सब एक साथ आकर एक super show बनाते हैं जहांपर हम fans को उनके dream matches भी दे सकते हैं and this idea is fucking crazy any wrestlemania, any wrestle kingdom or any double or nothing इस चीज को top नहीं कर पाएंगे अगर ऐसा कुछ होता है just imagine wwe का top champion roman mcintyre, aew का top champion omega और बाकी wrestling promotion के top champions एक साथ एकी ring में that is going to be blockbuster and who knows maybe moxley और roman और moxley और seth भी आपने सामने है I think this is going to be the perfect अगर njpw, wwe, aew यह सब मिलकर super show करते हैं I really hope कि यह implement हो idea काफी ज़्यादा potential है सब companies का तो हो भी सकता है but wwe का आना बहुत माइने रखता है और शायद उनका ही सबसे ज़्यादा मुश्किल है now मुश्किल तो सबसे ज़्यादा micky james का हुआ यह मानना कि किसी ने उनको F tier की rating कैसे दे दी so recently smackdown की tier list निकाली थी but if I'm not wrong वो WWE on Fox के जो journalist है Ryan Satan उन्होंने अपनी tier list निकाली जिसमें उन्होंने A plus tier पर Roman Reigns and Sasha Banks को रखा then Seth Rollins, Brian and Bayley and so on and last में उन्होंने रखा था Mojo Rolli, Mickie James and Kalisto को so people are saying के disrespect हो गया icon का disrespect हो गया icon का I don't agree with this in fact I don't even know कि Smackdown में Mickie James है भी that's what that tier list is वो tier list किसी की उकाद नहीं बता रहा है वो इस समय Smackdown में कौन किस tier पर है वो बता रहा है जिसको लेकर Mickie James काफी ज़्यादा ओफेंड हो गई और उन्होंने ये tweet डालते है and as always social media fans were like oh my god हमारे legend की बेजती हो गई है क्योंकि अभी हमारे पास घर में करने को काम कुछ है नहीं तो इसलिए हम आपको support करेंगे और हम चाहते हमने भले ही आपको नहीं देखा Smackdown में बट हम आपको A plus पर ला कर रहेंगे क्यों क्योंकि आपने बहुत साल पहले Trish Stratus के साद अच्छे matches दिये थे You are a legend आप भले ही अभी काम नहीं करोगे लेकिन हम आपको फिर भी champion मना कर रहेंगे So that is a fucking stupid thing I mean आप कैसे किसी को A plus tier पे डाल सकते हो जब वो अभी कुछ नहीं कर रहा है A plus भी छोड़ो A या B I would not have any problem अगर Mickey James इस समय Women's Championship hold कर रही होती तो So this is just another example जहां पर लोग नाम को लेकर बहुत ज़्यादा चड़ जाते हैं They think यह उनका फेवरेट है यह पहले लेजेंड रहे चुका है तो context छोड़ो हमें इसको उपर ही रखना है That is just pathetic But yeah AJ Styles ने अपनी list निका ली जब उनसे पूछा गया कि WWE के future stars उन्हें किसमें दिखने तो उन्होंने दो superstars का नाम लिया Matt Riddle and Keith Lee Matt Riddle की तो बहुत ही ज़्यादा तारिफ करिया जब उनसे पुछेगे कि कोई तीसरे superstar का नाम ले सकते हो तो AJ Styles ने आखों पर पट्टी बांद के बोला कि मेरे को ऐसा तीसरा बंदा भी तक कोई दिखा नहीं है हो सकता है कि कोई ऐसा बंदा जो कि अभी तक shine नहीं किया है वो तीसरा बंदा मेरी नजरों में होगा So basically वो कहना चाहते है कि इस समय जो भी NXT में है Fuck you all तुम में मेरे को potential नहीं देखता That is very savage reply from phenomenal one AJ Styles I just want कि वो केरियन क्रोस के सामने ना आए क्योंकि केरियन क्रोस को इस कमेंट से ही नहीं बलकि इस चीज से भी जलन हो सकती है कि यार तुम्हारे इतने सिल्की बाल कैसे है यार मेरे तो बाल ही नहीं है Also एक और बंदा trend हो रहा है And that is Parker Bordrax I don't think so कि मैंने साही से प्रणाउंस किया And he is the next Brock Lesnar Everybody is saying him the next Brock Lesnar वो दिखने में भी कुछ वैसे ही है उनकी फिजीक बहुत बढ़िया है उन्होंने अपने Twitter बायो में भी लिख दिया Next big thing And what's more important is कि Paul Heyman ने भी उनको reply दिया उन्होंने लिखा His tweet is not a prediction It's a spoiler Save this hustle tweet for future historical reference And after that everybody is following him And सबसे बड़ी बात यह है कि हो सकता है कि आपको follow back मिल जा इस बंदे की तरफ से He is the next Brock Lesnar So imagine आप आज से 10 साल बात कह सकते हो कि आपको Parker follow कर रहे है तो जाओ follow करो And if 2021 is going to be that special Then I think हमें मिल चुका है WWE का अगला Brock Lesnar And now we all want Kane versus Kane No Undertaker versus Undertaker No Brock Lesnar versus Brock Lesnar rivalry Anyways that's it for this video Also what do you guys think about that Mickey James comment Do you actually think कि अगर कोई उस समय पर उतना बढ़िया काम नहीं कर रहा है Lेकिन just because उन्होंने पहले उतना अच्छा काम कर रहा है उस वजह से उनको उपर रखना justify करता है Like with the likes of Roman Reigns and Sasha Banks Joki carry कर रहा है SmackDown को Anyways comments में आप बताईए और अगर आपको वीडियो पसंदा आए तो प्लिए लाइक और शोर को और चैनल को सब्सक्राइब करो